Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So guys, इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ bed making कि जब भी हम bed making करते हैं तो हमें किस किस चीज़ पे जो है ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, क्या चीज़ जो है हमें करनी करनी होती है जब भी हम bed making करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप आता है प्रिंसिपल ऑफ पेशेंट कंफर्ट, यानी ठीक है, इसमें क्या होता है कि हमें ध्यान रखना है कि जो पेशेंट का कंफर्ट लेवल है वो एकदम सही रहे। ठीक है, bed making is perform to ensure, हमें अच्छे से इंश्योर करना होता है कि पेशेंट का रेस्ट, स्लीप या फिर जो और भी कॉम्प्लिकेशंस हैं उस सब में वो सेफ रहे और कंफर्टेबल बेड जो है उसके लिए ये बने। ठीक है, मतलब उसको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। bed making जब भी हम करते हैं तो जो बेड होता है उसमें उसमें कोई भी लम्प्स नहीं होने चाहिए, कहीं पे भी क्रीजेज या फिर रिंकल्स नहीं होने चाहिए। अगर वेट है तो उसको जो है नहीं वो होना चाहिए, मतलब वेट नहीं होना चाहिए कहीं से भी, डर्टी नहीं होना चाहिए। जो हमारी बेडशीट होती है या फिर जिसको हम लिनन कहते हैं, तो वो गीली या फिर गंदी नहीं होनी चाहिए। वो एकदम अगर बाई चांस हो गई है, पेशेंट को ज़्यादा स्वेटिंग हो रही है उस वजह से हो गई है, या फिर आपसे कुछ गिर गया है या पेशेंट से कुछ गिर गया है लिनन पे, तो हमें उसको इमीडिएटली चेंज करना है। हमें गंदी या गीली जो लिनन है वो पेशेंट के बेड पे नहीं रहने देनी है। ठीक है, उसके बाद आता है principle of good body mechanics. हमें body mechanics को भी जो है ध्यान रखना होता है। Nurse must utilise good body mechanics to prevent fatigue during bed making. कई बार क्या होता है कि हम अपने body mechanics को मेंटेन करके नहीं चलते हैं, जिसकी वजह से हम बहुत जल्दी थक जाते हैं कुछ भी करते हुए। तो हमें ना जो नर्स होती है उसको हमेशा रखना चाहिए कि वो अपना बॉडी जो मैकेनिक्स है उसको अच्छे से रखे, जिसकी वजह से क्या होगा कि जब वो bed making करेगी तो उसको जो है टायर्डनेस या थकान जो है वो फील नहीं होगी। तो कुछ body mechanics ऐसे होते हैं जो हम यूज़ करते हैं bed making के टाइम, तो वो हम डिस्कस कर लेते हैं। मेंटेन द स्टेबिलिटी, जो हमारी स्टेबिलिटी को मेंटेन करे, यानी कि स्टेबिलिटी जो होती है बॉडी की वो क्या करती है, अपने जो सेंटर होता है ग्रेविटी का, वो उसके अकॉर्डिंग जो है बेस पे होती है। ठीक है, हमें पता है कि हमारा बॉडी का कहाँ होता है सेंटर ऑफ ग्रेविटी, तो हमें उस सारी चीज़ों का ध्यान रखना है कि हमें एक अच्छे से स्टेबिलिटी जो है मेंटेन करनी है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, अपनी जो स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए हम अपने जो फीट हैं उनको थोड़ा दूर दूर रखते हैं। इससे क्या होता है कि अगर हम ज़्यादा बेस जो अच्छा अपने पैरों के बीच में स्पेस ज़्यादा बना लेते हैं तो जो हमारा खड़ा रहने का एरिया होता है वो बेस जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी जो बॉडी की स्टेबिलिटी है वो इंक्रीज़ हो जाती है। उसके बाद सेकेंड आता है बॉडी वेट। वेट जो होता है वो नियर रखना चाहिए सेंटर ऑफ ग्रेविटी के, जिसकी वजह से हमें स्ट्रेन वगैरह की प्रॉब्लम जो है ना हो। अगर हम ओपन लिनन बना रहे हैं, ठीक है, when opening the linen it should be placed on the edge of the bed. ठीक है, मतलब जैसे कि ये हमारा बेड है बाई चांस लगा लो, तो जब हम लिनन को ओपन करते हैं तो हमें उसको एज पे रखना है, ना कि अपने शोल्डर लेवल पे रखते हुए उसको क्या करना है, जो एज होती है वहाँ पे उसको रख देना है बेड के। क्योंकि कई बार हम क्या करते हैं, अपने जो शोल्डर लेवल है वहाँ पे उसको खोल देते हैं, तो ऐसे नहीं करना है। हमें बेड लिनन को जो है पहले बेड की एज पे रखना है, उसके बाद उसको जो है खोलना है। उसके बाद आता है बेड की हाइट। हमें बेड की हाइट कुछ इस तरीके से रेज़ करनी होती है कि हम अच्छे से जो चेंज है लिनन का वो कर सकें और नर्स को क्या है ज़्यादा स्ट्रेच जो ना या फिर बेंड जो है वो ना करना पड़े।
जब भी हम मैट्रेस को करते हैं, हम उसके ऊपर लगाते हैं तो उसको ज़्यादा, नर्स को ज़्यादा बेंड ना होना पड़े उस चीज़ का। उसके बाद आती है सेफ़ हैंडलिंग। सबसे मेन जो है ये पॉइंट होता है कि जब भी हम टर्निंग कर रहे हैं पेशेंट की, मतलब मान लो कि ऑलरेडी पेशेंट जो है वो बेड पे है, वो अनकॉन्शियस है या वो बेड रिडन है कि वो हिल नहीं सकता है, तो उस टाइम पे भी हमें उसकी बेडशीट तो चेंज करनी होती है ना, उसका जो लिनन है वो तो हमें चेंज करना होता है। तो उस टाइम पे हमें ध्यान रखना होता है कि जब भी हम वो रिपोजिशनिंग कर रहे हैं पेशेंट की या उसको टर्न कर रहे हैं तो उसमें जो है उसको बहुत सेफली करना चाहिए और हमारा अपने अपना body mechanics जो है वहाँ पे मेंटेन करना होता है, क्योंकि हमें नहीं पता कि पेशेंट का कितना वेट होगा या वो बिल्कुल ही अनकॉन्शियस है और पेशेंट बहुत ज़्यादा हैवी है या वो बेड रिडन है, ठीक है, उसका बहुत ज़्यादा वेट है, तो हम ऐसे ही ईजिली तो नहीं कर सकते ना। तो इसके लिए भी क्या होता है, हमें अपना जो body mechanics है उसको मेंटेन करके रखना होता है। उसके बाद आती है बॉडी पोजिशनिंग। जब भी हम टक करते हैं शीट को अंडर the mattress तो हमें जो है फ्लेक्सिंग करना होता है, मतलब अपने नीज़ और हिप्स को अच्छे से करके एकदम फ्लेक्स होके हमें उसको अच्छे से करना होता है। इसमें क्या होता है कि जब भी हम करते हैं तो हमारी जो स्ट्रॉन्ग मसल्स जो होती हैं स्ट्रॉन्ग हो जाती हैं और जो है हमें एक गुड अलाइनमेंट मिलता है और हमें जो स्ट्रेन आते हैं बैक में वो होने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। क्योंकि अगर हम खड़े होके और सिर्फ बैंड होके अगर मैट्रेस के नीचे उसको टक करेंगे, जो शीट होती है उसको टक करेंगे अगर हम बैंड होके, तो हम कितनी बार दिन में स्ट्रेच कर पाएंगे। कई बार मतलब हॉस्पिटल टू हॉस्पिटल वेरी करता है कि हम जो है लिनन एक पेशेंट का कितनी बार चेंज करते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर थ्री शिफ्ट में जो है हमें ऑर्डर मिला कि थ्री शिफ्ट में चेंज करना है, तो इतने सारे पेशेंट्स होते हैं, तो आप इतना बेंड होके करोगे तो आपकी बैक में स्ट्रेन होने के चांसेस जो है बढ़ जाते हैं। तो इसलिए जब हम उसको टक करते हैं तो हमें अपने नीज़ पे और हिप्स को बैंड करके फ्लेक्स करके उसको टक करना चाहिए, ताकि हमारी जो है अलाइनमेंट भी ठीक रहे और हमारी बैक में जो है स्ट्रेन आने के चांसेस ना रहें। उसके बाद होता है डायरेक्शन। जब हम लिनन को जो प्लेस करते हैं बेड पे या फिर उसको टक करते हैं मैट्रेस के अंदर, तो नर्स को जो है अपनी फेस डायरेक्शन का और वर्क का ध्यान देना चाहिए। उसको अपनी बॉडी को ट्विस्ट करने की बजाय अपनी मूवमेंट्स पे ध्यान दे के ओवर रीचिंग, मतलब अगर हम अच्छे से दूर से देख पा रहे हैं कि क्या प्रॉब्लम है, तो हमें अपनी बॉडी को ज़्यादा ट्विस्ट या फिर स्ट्रेच जो है नहीं करना पड़ेगा वो चीज़ करने के लिए। तो इसलिए हमें डायरेक्शंस का भी ध्यान देना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर। हम जब भी कोई काम करते हैं तो उसको बचाने के लिए, उसमें अपनी एनर्जी सेव करने के लिए, टाइम बचाने के लिए और रिसोर्सेज को भी सेव करने के लिए अगर हम उसको एक ऑर्डर में या एक सिस्टमेटिक वे में करेंगे तो वो जल्दी हो जाएगा। अगर आप अब कोई भी काम करने आप जाते हो, मान लो कि आप पेशेंट को मेडिकेशन देने ही जा रहे हो, तो अगर आप अपनी सारी दवाइयाँ एक साथ लेके जाओगे और आप बिल्कुल प्रिपेयर होके जाओगे, एक सिस्टमेटिक ऑर्डर में रखोगे कि आपको पहले ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है, तो आप वो काम जल्दी कर लोगे, उससे आपकी एनर्जी भी सेव होएगी, आपका टाइम भी बचेगा और आपके रिसोर्सेज भी बचेंगे। तो वही चीज़ हमें यहाँ पे भी करनी है। पहले जितने भी आर्टिकल्स हैं हमें उनको असेंबल करना है अकॉर्डिंग द प्रोसीजर और प्रोसीजर से स्टार्ट होने से पहले। उसके बाद लिनन को अच्छे से अरेंज करके उसको रिवर्स रखना है ताकि जब भी हम उसको लगाने जाएंगे तो ईजिली उसको हम खोल के जो है सीधा लगा दें, हमें उसको बार बार साइड्स चेक ना करनी पड़े। उसके बाद बेड की एक तरफ फिर दूसरी तरफ जाके उसको अच्छे से साइड से लगा देना है, फोल्ड कर देना है बेडशीट को अच्छे से, ताकि उसको अगर मतलब जो हमें चेंज करनी है उसको दोनों साइड से जाके उसको अच्छे से फोल्ड कर देना ताकि हम ईजिली उसको रिप्लेस कर पाएँ न्यू लिनन से। तो इस तरीके से अगर हम सिस्टमेटिक वे में काम करते हैं तो हमारा जो टाइम है, एनर्जी है और रिसोर्सेज हैं, सारी चीज़ों की जो है सेवेज होती है। उसके बाद नेक्स्ट आता है principle of prevention of micro organism spread. अब ये हम कैसे कर सकते हैं? मान लो कि हम प्रिवेंट कर सकते हैं ना ट्रांसफ़र का ऑर्गेनिज्म का, वो कैसे हो सकता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं हम? जो नया होस्ट आया है कोई, उसके डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कॉन्टेक्ट से हम वो चीज़ बचा सकते हैं। हम अच्छे से हैंड वॉशिंग करते हैं, अगर हम एसेप्सिस जो टेक्निक्स होती हैं उनका यूज़ करते हैं तो हमें, हम क्या करते हैं, हम बेड मेकिंग से पहले अपने हैंड वॉश अच्छे, मतलब अपने हैंड जो है अच्छे से वॉश करते हैं, चेक करते हैं कि लिनन ख़राब तो नहीं है, अच्छे से हुआ है या नहीं है। ख़राब लिनन है तो हम उसको साइड में एक हैम्पर में प्लेस करके उसको शेक नहीं करना है, होता है हमें लिनन को, हम उसे अच्छे से एक हैम्पर में रखते हैं और उसको जो है लॉन्ड्री में भेज देते हैं या उसकी ड्राई डस्टिंग जो भी करना होता है वो स्टाफ को हम दे देते हैं। उसके बाद हमें प्रिवेंट करना होता है कि कोई भी ऐसे ड्रॉपलेट इन्फेक्शन पेशेंट को ना हो जाए, कोई और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो ना आ जाए। इन शॉर्ट हमें सारी एसेप्सिस कंडीशंस का ध्यान रखना होता है, एसेप्सिस टेक्निक्स हमें यूज़ करनी होती हैं और कोई भी ऐसा जो इन्वायरमेंट जो है पेशेंट को नहीं प्रोवाइड करना होता जिसकी वजह से हो जाए, उसको हमें अच्छे से एक सेफ़ और क्लीन इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना होता है। और जितनी भी उसके आसपास अगर कोई गंदगी है, कुछ कचरा वगैरह है तो उसको साफ़ करा देना होता है, जिसकी वजह से क्या है माइक्रो ऑर्गेनिज्म का जो स्प्रेड है हम उससे प्रिवेंट कर सकते हैं। उसके बाद आता है principle of patient safety and privacy. हम जो है पेशेंट को अगर हमें कुछ करना होता है, मतलब कोई ट्रीटमेंट देना है, तो हम उसको स्क्रीन कर सकते हैं, यानी कि अलग से एक बेडशीट वगैरह जो है लगा सकते हैं। या आजकल हम हॉस्पिटल में देखते हैं तो कर्टेन्स होते हैं पेशेंट के अराउंड, वार्ड में भी होते हैं और रूम्स में तो प्राइवेसी होती है, तो वार्ड में जो पेशेंट है उसके आसपास कर्टेन होते हैं, तो अगर हमें कोई प्रोसीजर पेशेंट के साथ करना है तो हम उसको क्या कर सकते हैं, हम उसको अलग से प्राइवेसी देने के लिए जो है हम कर्टेन्स लगा सकते हैं, तो वो एक तरीके से स्क्रीन का काम करेगा। उसके बाद पेशेंट गिरे ना, उसको जो है बेड से वो गिर ना जाए, उसके लिए जो साइड रेल्स होती हैं हम उनका यूज़ कर सकते हैं।
जब भी हम पेशेंट को पोजीशनिंग दे रहे हैं या टर्निंग कर रहे हैं मतलब मेंटेन करते हैं बेड की पोजीशन को तो ये भी हेल्प करता है पेशेंट को अच्छे से कंफर्ट लेवल मिलता है, उसको एक सेफ्टी मिलती रहती है। उसके बाद हमें मेक श्योर करना होता है कि जो बेड की लेंथ है, वो पोजीशन जो भी है वो ज़्यादा ना हो, ठीक है? मतलब वो ज़्यादा हाइट वगैरह पे ना हो। जो बेड के जो है, हमें पता होता है कि व्हील्स जो हैं होते हैं, ताकि हम बेड को जो है एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे ईजिली ले जाएँ। अगर कोई ऐसी मूवमेंट ऐसा मतलब कोई एक्सीडेंटल ऐसा कोई केस हो जाए कि हमें बेड को शिफ्ट करना है तो हम ईजिली उसको ले जाएँ। तो उसके लिए हमें जो है वो भी चेक करना है कि जो बेड के व्हील्स हैं वो अच्छे से लॉक्ड हों ताकि वो मूव ना कर पाए। और जो पेशेंट है वो जब भी बेड पे बैठे या बेड से उठे फॉर एनी काम एनी मतलब एनी वर्क तो वो क्या हो, गिर ना जाए, पेशेंट को चोट ना आ जाए, उस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना होता है। उसके बाद आता है प्रिंसिपल ऑफ असेसमेंट, यानी कि हमने जो है कम्युनिकेट करना होता है पेशेंट के साथ, ऑब्जर्व करना होता है कि पेशेंट की रिकवरी कैसे हो रही है, कैसे नहीं हो रही है, और जो भी हेल्थ का स्टेटस होता है वो सबको देख के अच्छे से समझ के हमें bed making जो है पेशेंट की करनी होती है।